नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नए संडे कमेंट बॉक्स पार्ट टू यानि मंदे रिपलाई बॉक्स में जहां हम जिन जिन भाईयों के कमेंट का रिपलाई संडे को नहीं दे पाते हैं उसे पिक करके मंदे रिपलाई बॉक्स में देने की उनकी हेल्प करने की पूरी कोशिस करते हैं तो चलिए गई ज्यादा बाते ना करते हुए सिधा मेन मुद्धे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं फ़र्ष्ट कुष्चन क्रिस्चन अरे भईया मेरी रैबिट दूध नहीं पिला रही है क्या करें बहुत परेसान है वीडियो जहां लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप जाकर देख लीजे आपकी प्राबलम साल्ब हो जाएगा नेक्ट कुष्चन यूजर बी एफ टू एन जे शिक्स सर मैं अपने रैबिट को पूरा दिन पिजरे में रखता हूं मेरी फैमिली और कैट की वाजय से क्या इससे रैबिट को कोई प्राबलम तो नहीं होगा प्लेज रिप्लाई मी तो देखे अगर आप पूरे दिन अपने रैबिट को पिजरे में कैद करके रखेंगे तब उसे काफी सारा प्राबलम हो सकता है बाकि आप खुद ही समझदार है नेक्ट कुष्चन त्रिसना देवी भाई मेरी फिमेल रैबिट गड़े में बच्चा दे दिया है कैसे निकाले भाई प्लीज रिप्लाई मुझे बहुत डर लग रहा है तो देखे अगर आपकी मादा खरगोस ने बिल के अंदर बच्चों को जनम दिया है तो आपको बाहर निकालने की अभी तरीके से सेफ है नो प्राबलम निक्ट कुष्चन पवन परताब सर मेरा खरगोस ना तो खा रहा है और ना ही दो दिन से पेशाब और लेटिंग कर रहा है बहुत सूजन है पेट में सर क्या करें पिलीज जल्दी से जल्दी बताएं तो देखे आपके बताने के हिसाब से जाग रहा है कि आपके रैविट को पेट बंद की समस्या तेजी के साथ हो गई है इसलिए इस सिच्वेशन में आप कोई भी घरेली उपाए ना करें और तुरंत किसी अच्छे बेट डाक्टर के पास ले जाकर उसका टीटमेंट करवाएं वरना देर या लापरवाही हो ज बच्चे ना देने के कारण मादा खरगोस मर सकती है इस आप बिलकुल भी ना सोचिए क्योंकि एक रैविट भी अराम से रखा जा सकता है चाहे वो नर खरगोस हो या मादा निख्ट कुष्चन आफिसियल कुईन वन मन्थ के बच्चे को उपर का दूद पिला सकते हैं या नहीं हमारे तीन बच्चे मर गए हैं उनकी मा जब ओ छोटे थे तब ही मर गई थी तो देखिए जब तक मा खरगोस होती है तब तक बच्चों को दूद मा का ही पिलाना चा पर धीरे धीरे करके उसने सब खाना छोड़ दिया अभी छा दिन पहले अब तो ना बराबर खाता है मैं क्या करूँ मेरे तरफ के डाक्टर बस बी कामपलेक्स लीवर की दवाई और सस्पेंशन की दवाई जानते हैं और कुछ भी नहीं और कुछ भी हो यही दवाई देत जहां तंपरेचर थोड़ा कम हो और बहुत जादा गर्मी होने की वज़े से रैबिट खाना पीना बहुत कम कर देते हैं जिसकी वज़े से वो काफी कमजोर होते चले जाते हैं और बाद में रैबिट को काफी सारा प्राबलम भी फेश करना पड़ता है और इस बढ़ती आप अपनी मादा रैबिट को ऐसी चीज़ें खिलाएं पिलाएं जिससे उसके पेट में गैस वगयरा की समस्या बिल्कुल भी ना हो। बाकि आप बेट करते रहीए, आपकी मादा रैबिट नार्मल है, उसके पेट में बच्चे वगयरा भी नहीं है। इसलिए अगर इस कंडिशन में आपको आपके रैबिट के पेट में मुवमेंट नजर आ रहा है, तब आपको समझना है कि उससे गैस की समस्या जादा है, और आप जो भी चीज़ें उससे खिलाएं पिलाएं ये समझ कर खिलाएं कि उससे उससे गैस वगयरा ना बनें। और एक ही चीज बहुत ज़्यादा है, आप भोल कर भी अपने रैबिट को ना खिलाएं। पंदरा दिन का हो गया है, देखिए उससे गर्मी की सिकायत हो गई, ये उससे गर्मी लग गई है, इसलिए आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाएं और ठंडे माहौल में ही रखने की पूरी कोशिस करें वरना प्राबलम हो जाएगा, नेक्ट कुश्चन, यू ज़्यादा से ज़्यादा सांती का महौल देने की कुशिस करें, उसे मारे पीटे या चोट ना पहुंचाएं और जहां तक हो सके अपने रेविट का दिल जीते, उन्हें उनकी मन पसंद चीजे खिलाएं पिलाएं वो धीरे धीरे नार्मल हो जाएंगे और आपके उपर भ बहुत गर्म है और अंदर काट रही है क्या मैं उसे बाहर अगले डिब्बे में रख सकती हूं किर्पया अभी उत्तर दें तो इसका इंसर है आप घर्मी ज्यादा इसपेस वाले जगह पे ही बच्चों को और मा खर्गोस को रखें आप बिलकुल अलग डिब्बे में रख सकते हैं नो प्राबलम निफ्ट कुष्चन राम पाल मीना हमारा एक साथ दिन का खर्गोस है वह अपनी मा का दूध नहीं पी रहा है हम क्या करें हमारी मदद कीजिए वरना वह भी मर जाएगा तो देखिए अभी आप बच्चे को कम से कम तीन से चार बार पांच बार दो आप खुद ही समझदार हैं निफ्ट कुष्चन टीजी क्लिप्स आरके भाई मेरे फीमेल रैविट के प्राइविट पार्ट के साइड में चोट लग गई है और उसे हलका सा बलट भी आया है हलाकि उसके चाटने से बलट आना बंद हो गया मुझे सक है कि उसे चुहे ने क प्राटर को उसे जरूर दिखा लीजिए देर यार ला परवाही बिल्कुल भी ना करें नेक्ट कुष्चन प्रोवन सेबन वन सर सिर्फ है और पैलेट से ही खिला सकते हैं डेली एनी टाइम जब खीरा गाजर पालक और घास ना मिले तो तो देखिए हर मौसम में खीरा गा पैलेट्स या हे वगएरा यानि सुखा चारा वगएरा ही देंगे तब प्राबलम हो जाएगी निख्ट कुष्चन साक्षी या दो मेरा थोड़ा सा ज्यादा पैलेट्स खाकर बीमार हो जाता है लूज मोसन स्टार्ट हो जाता है और सिर्फ में चार या पांच ही पैलेट कर देना चाहिए निख्ट कुष्चन रासिद खान आरके सर मेरी रेविट प्रेगनेंट है और मुझे पता नहीं है कि उसको कितने दिन हो गए है प्रेगनेंट हुए बट मैं उसके पिजरे को कोई भी कपड़ा से कबर करता हूँ तो वह उससे अंदर खीच लेती है और उ देखे अभी आप अपनी मादा खरगोस को ज्यादा तर पिजरे में ना रखकर खुले में रखने की पूरी कोशिस करें और उसे कपड़े वगरा बिल्कुल भी ना दें आप काटन देने की कोशिस करें काटन यानि रूई लैक दम सूखे हुए घास वगरा भी दे सकते हैं तो चलिए गाज मिलते हैं रैविट से रिलेटेड किसी और नई वीडियो में रैविट की किसी और नई समस्या पर बात करते हुए तब तक के लिए जाए हिंद